नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Micky min में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम BLIS का कोर्स जो लाइब्रेरी साइंस का है उसका लेक्चर लेने वाले हैं। इससे पहले हमने BLIS का जो कोर्स है उसका और भी लेक्चर ले लिया है, जैसे 221, 223, 225 और 227 जो कैटलॉगिंग का है। तो आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो में हम 229 लेक्चर डिस्कस करेंगे, क्योंकि जो चेंज फॉर्मेट हुआ है उसके अकॉर्डिंग MCQ फॉर्मेट के क्वेश्चन आएंगे। तो इसमें हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे 229 से रिलेटेड। हम वो वाले सबसे पहले लेक्चर ले रहे हैं जो बहुत मुश्किल है और जिसका थोड़ा दिक्कत होता है समझने में आप सभी को। और 229 का तो क्लास भी नहीं होता, अगर आप लोगों ने BLIS का कोर्स किया होगा तो इसके क्लास नहीं होता, तो इसमें ज़्यादा दिक्कत आती है। और ये पूरा कंप्यूटर बेस मतलब ये जो है 229 का, तो इसीलिए आपको ये वाला साथ में लेकर चल रहा हूँ मैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जिन बच्चों को भी इन सारे लेक्चर्स में दिक्कत आ रहे हैं उनका भी हेल्प हो जाए। हमारा मेन मोटिव यही है कि सबका हेल्प हो। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो ये हमारा BLI 229 का लेक्चर है। इसमें हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। ये लेक्चर नंबर वन है और इसमें इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम वाले दोनों बच्चों के लिए नोट्स हमने बनाया है। तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो जो है उसको ज्वाइन नहीं किया है तो आप जल्द से जल्द उसको ज्वाइन कर लें, क्योंकि उसमें जितने भी लेक्चर हम ले रहे हैं MCQ वाले फॉर्मेट के जो स्पेशल लेक्चर है उसका PDF भी हम वहाँ पे अपलोड करते हैं। तो जितने बच्चों ने ज्वाइन कर रखा है उनको रेगुलरली PDF मिल रहा है। तो आपसे भी रिक्वेस्ट है, अगर आप नए हैं चैनल को तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब करें और जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लें। आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में PDF हम अवेलेबल करवा रहे हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसमें PDF में आपको दोनों लैंग्वेज में मिलेगा। क्वेश्चन जो है वो वो यहाँ पे भी दोनों लैंग्वेज में हमने प्रिपेयर किया है। जैसे यह देखिए, यहाँ पे ये क्वेश्चन है कुछ, ये इंग्लिश में है और ये नीचे नीचे हमने ये ये देखिए हिंदी में अभी हमने क्वेश्चन ये प्रिपेयर किया हुआ है। तो हिंदी वाले स्टूडेंट के लिए भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जितना भी नोट्स है सारे हम आपको प्रोवाइड करेंगे हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो बस आप हमारे चैनल को बस सपोर्ट करिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले इस तरीके के लेक्चर बनाने के लिए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं हमारा जो पहला, और इसमें कुछ नोट्स वगैरह भी हैं, तो आप लोगों का जो थोड़ा कंसेप्चुअल क्लैरिटी है वो भी हो जाएगा। तो इसीलिए आप, आपके लिए ये सारे लेक्चर जो मैं ले रहा हूँ ये बस एक क्वेश्चन के तौर पे ना लें, क्योंकि इसमें जो नोट्स हैं वो अपने आप में ही बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो कमेंट बॉक्स में काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट किया था कि सर 10 और 15 क्वेश्चन मतलब हो रहा है एक, एक वीडियो में। तो क्योंकि हम थोड़ा आप लोगों को समझा भी रहे हैं इसीलिए थोड़ा क्वांटिटी जो है वो कम है, और वो क्वेश्चन 10-15 नहीं है, उसके साथ जो हम नोट्स आपको प्रोवाइड करते हैं वो, वो मिला के आप देख लें तो एक लेक्चर में कम से कम आपको 50 क्वेश्चन मिल रहे होंगे। ठीक है, तो आपसे मतलब आप वैसे टेंशन ना लें, हमारा टारगेट ही है हम आपको 400-500 क्वेश्चन तक करवा ही दें एक सब्जेक्ट का। तो आप बस लेक्चर को सपोर्ट करें, चैनल को सपोर्ट करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक ये मतलब चैनल पहुंच सके, उनकी भी हेल्प हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला है हमारा इसमें नोट्स है जिसमें फुल फॉर्म है। देखिए ये जितने भी हैं ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने स्पेशली इसको निकाल के पूरे चैप्टर से ढूंढ ढूंढ के निकाला है, क्योंकि ये बहुत मतलब बहुत बार आ, आया हुआ है नॉर्मल मतलब एग्ज़ाम में। तो ये चांसेस है कि ये सारे इस बार भी आ सकता है, क्योंकि ये थोड़ा कॉमन भी है इस बार, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम सब बच्चे दे रहे हैं तो इतना हार्ड पेपर नहीं आएगा। तो जैसे कि एल एम एस तो library management software, I L S library automated system, I C T information communication technology, L A N local area network, W A N wide area network, E D I electronic data interchange. तो ये सारा था हमारा फुल फॉर्म। उसके बाद चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे। ये सब हिंदी में भी अब अवेलेबल है। वैसे मैं आपसे मतलब रिक्वेस्ट करूँगा अगर आप इंग्लिश मोड में दें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि आपको वहाँ पे उनको इवेल्युएशन करने में आसानी होती है। पर अगर आप फिर भी मतलब देना चाहते हैं हिंदी में तो कोई दिक्कत नहीं है, हम आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड कर ही रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि देखिए आप हिंदी वाले स्टूडेंट भी आप टेंशन ना लें, हम आपके लिए भी पीडीएफ लेके आए हैं। और प्लस आपको यहाँ पे हम डिस्कस नहीं कर सकते, हिंदी में मैं बोल तो रहा हूँ पर दोनों लैंग्वेज का क्वेश्चन आपको सेम सेम पढ़ पढ़ के नहीं बता सकता, क्योंकि फिर ये लेक्चर जो है बहुत लंबा खिंच जाएगा। तो इसीलिए चलिए फिर फर्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं। In what ways library automated system help support library activities, choose the correct answer from the given option. जो लाइब्रेरी ऑटोमेटेड सिस्टम जो है वो सपोर्ट कैसे करता है लाइब्रेरी एक्टिविटीज़ को, तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, उनमें से हमें चूज़ करना है। तो पहला है हाउस कीपिंग ऑपरेशन, सेकंड है इंफॉर्मेशन रिट्रीवल, थर्ड है on the fly integration of library material with open date set data set, फोर्थ है all of the above and fifth है नन ऑफ the above. तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारा डी। ऊपर के तीनों जो ऑप्शन है वो ए बी एंड सी, ये सारे ही सपोर्ट करते हैं, हेल्प करते हैं लाइब्रेरी ऑटोमेटेड सिस्टम में। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड में फिर से एक नोट है यहाँ पे, जैसे ओपन डेटा, ओपन डेटा क्या होता है, जैसे ओपन डेटा में यहाँ पे आ जाता है authority data, subject access system etcetera, ये सारे ओपन डेटा के एग्जाम्पल है। वहाँ पे जैसे मान लीजिए क्वेश्चन आ गया what what are the example of, या फिर मान लीजिए वहाँ पे कुछ open data, choose the following from from the option which all are the example of open data, तो आपको वहाँ से uh, ये, ये सारे अगर होंगे तो आप उस पर टिक लगा देना। तो ऐसे क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। फिर ओपन कंटेंट, ओपन कंटेंट क्या होता है, like book, review, table of content, cover image etcetera, ये ओपन कंटेंट होते हैं। फिर सोशल नेटवर्किंग, ये तो आपको पता ही होगा सोशल नेटवर्किंग टूल्स कौन से होते हैं। जितने भी हम सोशल नेटवर्किंग टूल्स यूज़ करते हैं ये सारे, जैसे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम एक्सेट्रा, ये सारे सोशल नेटवर्किंग टूल्स होते हैं। चलते हैं फिर सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन है what is the name of librarian who are responsible of bringing library automation in the society. उस लाइब्रेरियन का नाम बताइए जो कि मतलब रिस्पॉन्सिबल है लाइब्रेरी ऑटोमेशन सिस्टम को लाने में सोसाइटी में। तो यहाँ पे जो एग्जांपल है, सॉरी जो नाम है वो है doctor John Shaw Willing, second है हरमन हॉलरेथ, थर्ड है सीजन ब्रूई एंड थर्ड है ऑल ऑफ the above. तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है इसका वो है A doctor John Shaw Willing. तो ये रिस्पॉन्सिबल मतलब ये लेके आए हैं लाइब्रेरी ऑटोमेशन सोसाइटी में, जो लाइब्रेरी लाइब्रेरी में। फिर आगे चलते हैं, नोट्स, एक और नोट्स है decade wise analysis of development in library automation. Library आपको पता है स्टार्टिंग में लाइब्रेरी ऐसे नहीं था जैसे प्रेजेंट डे में है। स्टार्टिंग में बहुत ही प्रिमिटिव, बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल तरीके से लाइब्रेरी फंक्शन करती थी। तो वहाँ से यहाँ तक का जो भी ग्रोथ है उसको यहाँ पे पीरियड वाइज यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। जैसे प्री कंप्यूटर एरा, यहाँ पे क्या हुआ, first there was the pre computer era of unit recorded equipment, वहाँ पे यूनिट को रिकॉर्ड किया जाता था इक्विपमेंट के द्वारा। फिर यहाँ पे स्टैंड अलोन एरा आया, ये नाइनटीन फिफ्टीज़ का था, ये नाइनटीन सिक्सटीज़ का है। इसमें क्या हुआ, then come the offline compute computerization in nineteen sixties and early nineteen seventies, यहाँ पे कंप्यूटराइजेशन हो गया, ऑफलाइन कंप्यूटराइजेशन। फिर ऑनलाइन सिस्टम यह आया नाइनटीन सेवेंटीज़ में। This was followed by the one, one line system of the nineteen seventies. यहाँ पे uh, ये वन लाइन सिस्टम को यहाँ पे फॉलो किया गया। फिर माइक्रो कंप्यूटर एरा आया, माइक्रो कंप्यूटर का मतलब युग आया, वो नाइनटीन एटीज़ का दौर था। The nineteen eighties saw the advent of micro computer in the form of PC. तो यहाँ पे क्या हुआ कि पीसी वगैरह, लैन, ये सारी चीज़ें आने लग गई। फिर आया वेब एरा। वेब एरा में जो इंटरनेट था वो उसका वाइड स्प्रेड हो गया, टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा बूस्ट हो गई। फिर ओपन एरा आया, ये 2000 की बात है, emergence of open library system. यहाँ पे ओपन लाइब्रेरी सिस्टम का इमरजेंस हो गया। पहले क्या था, क्लोज लाइब्रेरी था, आपको अलाउ नहीं था लाइब्रेरी के अंदर जाना, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे चेंजेस हुआ। फिर आया, हाँ, यहाँ इसमें इतना ही बोला है ओपन एरा तक। तो ये सारा एक बहुत इम्पोर्टेंट मतलब कंसेप्ट है, आपको ये एरा वाइज आपको याद करने करने के लिए। तो यहाँ पे सारे नोट्स देखिए कितने आसान आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो एक बार आप पीडीएफ के देखेंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा, एक बार दोबारा जब आप पढ़ोगे मेरे पढ़ाने के बाद। तो चलिए चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। Who invented punch card and when? किसने पंच कार्ड का आविष्कार किया और कब? तो जो हमारा ऑप्शन है वो है P A Thomas, Herman Hollerith in 1890, John Shaw Billing and Census Bureau. यहाँ पे देखिए आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि यहाँ पे एक ही में ईयर लिखा हुआ है, जो एडिट जिस जो हमारे एडिटर साहब हैं उनकी मेहरबानी है, उन्होंने यहाँ पे ईयर नहीं लिखा बाकी का। तो डेफिनेटली बी ऑप्शन है, Herman Hollerith in nineteen in eighteen ninety. तो इन्होंने पंच कार्ड का इन्वेंशन किया था। आगे चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। This period of library automation was characterized by the rise of public access, the arrival of OPAC as a replacement of the traditional card uh, catalog. Which age of library automation is this? ये कौन सा एज था लाइब्रेरी ऑटोमेशन का? तो इसमें चार ऑप्शन है, जिसका एक मतलब ऊपर ये जो लिखा हुआ है the this period of library automation, ये पूरा उसका उसके मतलब फीचर की बात कर रहा है। तो इसमें बोल रहा है कि कौन सा एरा था। तो ऑप्शन है fourth automated age, second automation age, third automation age and first automation age. तो फोर्थ का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है B, second automation age. Second automation age में क्या हुआ, और पब्लिक एक्सेस हो गया लाइब्रेरी का, और ओपेक का ओपेक भी आ गया था और कार्ड कैटलॉग्स भी हमें मिलने लग गए थे सेकेंड ऑटोमेशन एज में। फिर चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। This is also known as the network information revolution era. इसको हम नेटवर्क इंफॉर्मेशन रेवोल्यूशन एरा भी कहते हैं। This era was this era support a vast constellation of digital content and service that are accessible through the network at any time. Which age of library automation is this? यहाँ पे क्या बोल रहा है कि नेटवर्क का इंफॉर्मेशन रेवोल्यूशन हो गया बहुत सारा और डिजिटल कंटेंट बहुत सारे अवेलेबल हो गए नेटवर्क के थ्रू। तो ये कौन सा एरा था? Second automation era, fifth automation era, fourth automation era और लास्ट है थर्ड ऑटोमेशन एरा। तो जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है उसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सी, फोर्थ ऑटोमेशन एरा में ये सारे जो भी हुए थे नेटवर्क इंफॉर्मेशन का मतलब एक रेवोल्यूशन सा आ गया था, डिजिटल कंटेंट हमें अवेलेबल हो गए थे नेट के द्वारा। तो ये सारी चीज़ें जो था वो हमारे फोर्थ ऑटोमेशन एरा में हुआ था। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा, What are the fundamental factor that characterize the path of development in library automation? Fundamental factor कौन से है जो कैरेक्टराइज करते हैं एक रास्ता जो कि डेवलपमेंट है लाइब्रेरी ऑटोमेशन का? तो इसका ऑप्शन है हमारा mechanization, innovation, transformation and all of the above. तो जो हमारा सिक्स्थ का करेक्ट ऑप्शन है वो है डी, ऊपर के तीनों। ये तीनों फैक्टर यहाँ पे कंट्रीब्यूट करते हैं डेवलपमेंट ऑफ लाइब्रेरी ऑटोमेशन। फिर आते हैं हम सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। What is L M S in the in library? L M S क्या है लाइब्रेरी में? तो सेवेंथ का जो ऑप्शन है वो है लिटरेचर मैनेजमेंट सर्विस, बी है लैंग्वेज मैनेजमेंट सिस्टम, सी है library management software and D है लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम। तो सी हमारा ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है। इसका ऑप्शन सी है library management software, M L M S का फुल फॉर्म होता है और एल एम एस ये होता है। फिर आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What are the features of library management software that is L M S? अभी ऊपर जो हमने क्वेश्चन पढ़ा था। Choose the correct answer from the given option. इसके जो फीचर्स हैं वो उस उसको यहाँ पे हमें चूज़ करना है। तो ये हमारा एट्थ क्वेश्चन है। इसका ऑप्शन है इस प्रकार, the L M S must allow unlimited number of record and user. L M S जो है वो अलाउ करता है बहुत सारा रिकॉर्ड और यूज़र को। फिर L M S must be compliant with web 2.0 feature, web 2.0 features भी उसके अंदर होने चाहिए। The L M S must be fully integrated using a single common database, वो अच्छी तरीके से इंटीग्रेटेड होता है और उसमें एक कॉमन डेटाबेस भी होता है। और लास्ट है ऑल ऑफ the above. तो जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है एट्थ का वो है डी, सारे ऊपर के तीनों ऑप्शन जो है वो फीचर्स हैं लाइब्रेरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर के। आगे चलते हैं, आगे एक फिर से नोट आ रहा है, स्टेप ऑफ लाइब्रेरी ऑटोमेशन। कौन कौन से स्टेप हैं जो लाइब्रेरी ऑटोमेशन में आते हैं? पहला है सॉफ्टवेयर सिलेक्शन, पहले सॉफ्टवेयर सिलेक्शन होता है, फिर हार्डवेयर सिलेक्शन होता है, फिर साइट प्रिपरेशन होता है, फिर जनरल ट्रेनिंग होती है, कस्टमाइजेशन होता है, डिफाइनिंग प्रोसीजर फॉर तीन चीज़ें हैं इसमें, bibliographic data entry, administrative data entry and financial data entry. फिर कमीशनिंग होता है, लास्ट जो है वो कमीशनिंग पे आके हमारा ख़त्म हो जाता है। तो ये है हमारा स्टेप ऑफ लाइब्रेरी ऑटोमेशन का पूरा प्रोसेस। फिर आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Ninth question, select the correct answer from the given option, the special feature of digital library system. तो पहला इसका जो ऑप्शन है, यहाँ पे पहले क्वेश्चन समझा देता हूँ आपको। यहाँ पे बोल रहा है करेक्ट आंसर को चूज़ करना है ऑप्शन से, जो कि स्पेशल फीचर है लाइब्रेरी डिजिटल लाइब्रेरी सिस्टम का। तो ऑप्शन है it provide document description, data set and and source document. Second है it processes global and local resource for local and global users. It is based on O A I slash P H P M H protocol for meta data harvesting. And fourth है ऑल ऑफ the above. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, आंसर है वो है डी, ऊपर के सारे डिजिटल लाइब्रेरी के फीचर्स हैं। आगे चलते हैं, नोट्स है फिर से लाइब्रेरी हाउस कीपिंग ऑपरेशन का ये कुछ नोट्स है। तो इसके अंदर लाइब्रेरी हाउस कीपिंग में तीन चार प्रोसेस होते हैं। पहले आता है हमारे एक्विजिशन, फिर होता है हमारा प्रोसेसिंग, थर्ड होता है हमारा यूज़र्स और फोर्थ होता है मेंटेनेंस। तो देखिए जैसे कि house library auto house keeping operation में एक्विजिशन होता है, उसके अंदर क्या होता है, सिलेक्शन होता है, ऑर्डर होता है, रिसीव रिसीव रिसीवर होता है और एक्सेशन होता है। फिर आता है हमारा प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग में हमारा क्लासीफाई होता है, कैटलॉग्स या फिर लेबल शेल्व होता है। ये प्रोसेसिंग का प्रोसेस है।
फिर आता है हमारा यूज़र। यूज़र में आता है हमारा local, local land, reserve, reserve, recall, inter library loan and photocopy. फिर आता है हमारा मेंटेनेंस, इसमें बाइंड होता है, रिप्लेस्ड होता है एंड डिस्कार्ड होता है। बाइंड जैसे मान लीजिए आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है उसकी बाइंडिंग करते हैं, तो इस तरीके से यहाँ पे पूरा रिप्लेसमेंट, अगर कुछ चीज़ वहाँ पे गायब हो गया है या फिर कोई, कोई डैमेज हो गया है तो उसको रिप्लेस करके नया लेके आए, तो ये सारी चीज़ें होती हैं वहाँ पे। फिर आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर हमारा टेंथ है, select the correct option from the following, following the component of integrated library system. इसमें से हमें uh, वो ऑप्शन चूज़ करना है जो कि कंपोनेंट है इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी सिस्टम के। तो ऑप्शन है हमारे technology, standard, software, architecture, E है both A and C, F है बोथ बी एंड सी और जी है बोथ बी एंड डी। तो जो हमारा टेंथ का करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारा F, both B and C. Standard और सॉफ्टवेयर जो है वो कंपोनेंट है इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी सिस्टम के। तो टेंथ का ई है बोथ बी एंड सी। आगे चलते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन पे। इलेवेंथ क्वेश्चन में है what is R F P. R F P क्या है? तो ऑप्शन है requirement for proposal, request for proposal, request for production, none of the above. तो जिसका करेक्ट ऑप्शन है वो इलेवेंथ का वो है B, request for proposal. R F P का रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल है। इलेवेंथ क्वेश्चन का बी ऑप्शन करेक्ट है। आगे चलते हैं ट्वेल्थ नंबर के क्वेश्चन पे। यहाँ ये फिलअप है, a dash is a formal request for a bid from supplier of library system और third third party software vendor in case of open source software. यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है G F P, M F P, R F P and P F P. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, जो करेक्ट आंसर है वो है C, R F P. R F P is a formal request for a bid from supplier. एक आर एफ पी जो होता है वो एक तरह से फॉर्मल रिक्वेस्ट होता है जो सप्लायर ने किया होता है एक बिड के लिए, ताकि वो लाइब्रेरी सिस्टम में एक तरह से सॉफ्ट थर्ड पार्टी की तरह सॉफ्टवेयर वेंडर का काम कर सके इन ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर में। आगे चलते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पे।
Select the correct option from the given the component of request for proposal. R F P के कंपोनेंट इसमें से सेलेक्ट करना है। तो एग्जाम्पल, सॉरी, यहाँ पे ऑप्शन है evaluation criteria and method, vendor name and contract address and name, background information about the library, all of the above. तो थर्टीन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है, करेक्ट आंसर है वो D, all of the above. ऊपर के तीनों ही जो कंपोनेंट है request for proposal R F, R F P का। फिर आते हैं फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन पे। Dash is network based computing facility that support on demand use of hardware and software resources. तो ये भी फिलअप है। इसका जो ऑप्शन है वो है service computing, network computing, cloud computing, language computing. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है C, cloud computing. Cloud computing is network based computing. वो एक नेटवर्क बेस्ड कंप्यूटिंग होता है, कंप्यूटिंग फैसिलिटी होता है जो सपोर्ट करता है on demand on demand use of hardware and software resources. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो सी, क्लाउड कंप्यूटिंग। आगे चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन भी फिलअप का है। Dash is a library catalogues which can be search online and is a module of the I L S. It is interface between library resource and users and it is designed to be used friendly. Option है यहाँ पे open line public access catalogue, online public access catalogue, online publication access catalogue and D है नन ऑफ द अबव। तो जो हमारा करेक्ट आंसर है वो है B, online public access catalogue. तो online public access catalogue is a library catalogue, एक लाइब्रेरी कैटलॉग होता है which can be searched online, उसको हम ऑनलाइन सर्च सर्च कर सकते हैं। तो ये हमारा uh, था BLIS 229 का, ये हिंदी वाले स्टूडेंट के लिए है। आप सभी को हिंदी में यहाँ पे जो पीडीएफ में आपको ये सारे जो अभी मैंने आपको डिस्कस किए सारे पीडीएफ में आपको मिल जाएंगे। तो आप टेंशन ना लें, आपको यहाँ पे मटेरियल मिल जाएगा घर पे पढ़ने के लिए। बाकी अगर आप लेक्चर भी देख देख लेते हैं हमारा तो आप पास हो जाएंगे अच्छे नंबरों से, ये हमारी गारंटी है। बस आप हमारे लेक्चर को फॉलो करें। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ करके लेक्चर को शेयर कर दिया करें, क्योंकि बाकी स्टूडेंट की भी हेल्प हो जाएगी उससे। हम लोग इतना एफर्ट कर रहे हैं आप लोगों के लिए, आप भी थोड़ा सा एफर्ट करके शेयर कर दे बस लेक्चर का। तो आशा करते हैं आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा, नहीं अच्छा लगा, जो भी है आप कमेंट बॉक्स में लिख दें। कोई डाउट होगा तो हम आपको वहाँ पे आपको रिप्लाई कर देंगे।
और अगर आपको पीडीएफ चाहिए, अगर आप लेक्चर को पहली बार देख रहे हैं तो बाकी के जो हमने लेक्चर लिए हैं वो भी देख लें आप। और पीडीएफ जो है वो इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम बोल रहे हैं, टेलीग्राम ग्रुप पे है, आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें। लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से क्लिक करके और वो जो ग्रुप है वो ज्वाइन कर लें। वहाँ पे सारे लेक्चर के पीडीएफ मिल जाएंगे आपको और ये वाला लेक्चर का पीडीएफ भी अपलोड हो जाएगा। तो आप लोग टेंशन ना लें। और आप लोग कमेंट करते हैं कि सर मतलब जल्दी से अपलोड कर दीजिए, तो बिल्कुल हम कर देते हैं, पर वहाँ पे आप लोग थोड़ा थोड़े देर के मतलब वेट कर लिया करें, क्योंकि थोड़ा क्या पता टेक्निकल इशू आ जाता है, अपलोड नहीं हो पाता है कभी कभी, तो आप टेंशन ना लें। और बाकी सारे क्वेश्चन आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगा। हिंदी वाले स्टूडेंट से ज़्यादातर रिक्वेस्ट है कि अपने हिंदी वाले मित्रों में आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, क्योंकि हम उनके लिए भी इतना हम एफर्ट कर रहे हैं इंग्लिश और हिंदी में ट्रांसलेट करके सारा बनाना। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में। तो धन्यवाद।